नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड उत्पाद सिपाही दौड़ शुरू, आठ अभ्यर्थी बेहोश। उत्पाद विभाग में सिपाही बहाली के लिए मंगलवार को पलामू के चियांकी हवाई अड्डा केंद्र को छोड़ राज्य के सभी केंद्रों पर शारीरिक योग्यता परीक्षा के तहत दौड़ फिर से शुरू हुई है। दौड़ के दौरान राज्य के दो केंद्रों पर आठ अभ्यर्थी बेहोश हो गए। इनमें गिरिडीह पुलिस केंद्र पर चार और साहेबगंज में जैप नौ ग्राउंड में चार अभ्यर्थी बेहोश हो गए हैं। बता दें, साहेबगंज केंद्र पर बेहोश चार अभ्यर्थियों में कोडरमा के सोहैल अंसारी, भोजपुर के रूपेश प्रसाद, गोड्डा के अरविंद ठाकुर और कोडरमा के ब्रजेश कुमार शामिल हैं। सभी का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। गिरिडीह केंद्र में बेहोश अभ्यर्थी का भी इलाज चल रहा है। बता दें कि इससे पहले हुई दौड़ में मौत और बेहोशी की सूचना मिलने के बाद राज्य सरकार ने शारीरिक परीक्षा को कुछ दिनों के लिए टाल दिया था। मंगलवार से फिर परीक्षा शुरू हुई है। इस बार भी रांची में दो केंद्र स्मार्ट सिटी और Jharkhand जगुआर के अलावा सहायक आचार्य नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी। राज्य में छब्बीस हजार एक पदों पर सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा में सी टेट और दूसरे राज्य के टेट पास अभ्यर्थियों को शामिल करने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी है। मंगलवार को इस मामले में प्रार्थियों की ओर से पक्ष रखा गया। सुनवाई बुधवार को भी जारी रहेगी। झारखंड हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अभ्यर्थियों ने याचिका दायर की है। प्रार्थियों की ओर से अदालत को बताया गया है कि सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली 2022 एवं सहायक आचार्य परीक्षा के विज्ञापन को हाई कोर्ट में चुनौती नहीं दी गई थी। उक्त परीक्षा के लिए आवेदन फॉर्म की तिथि बंद हो चुकी थी। उसके बाद झारखंड हाई कोर्ट के आए आदेश का अनुपालन करते हुए नियमावली एवं उक्त परीक्षा के विज्ञापन में संशोधन कर दिया गया, जबकि नियम के अनुसार एक बार विज्ञापन जारी हो जाने के बाद विज्ञापन में बदलाव का प्रभाव नहीं है। साथ ही अभ्यर्थियों की न्यूनतम अर्हता के साथ कोई छेड़छाड़ भी नहीं की जा सकती है। बता दें, झारखंड सी टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ की ओर से दायर जनहित याचिका पर झारखंड हाई कोर्ट ने दिसंबर 2023 में अपना फैसला सुनाया था। जन शिकायत में राज्य में तिरसठ सौ छियानवे शिकायतें दर्ज। रांची में जन शिकायत समाधान कार्यक्रम के तहत जिले में एक दर्जन थाने में मंगलवार को शिविर लगे हैं। इसमें घरेलू हिंसा और जमीन विवाद से जुड़े सर्वाधिक मामले आए। इस अवसर पर कई लोगों ने तो पुलिस की कार्रवाई पर भी सवाल खड़े किए हैं। बता दें, रांची जिले में लगे कैंप में 824 फरियादियों ने शिकायत दर्ज कराई और 35 ने केस दर्ज कराया है। राज्य में तिरसठ सौ छियानवे शिकायतें आई है। रांची में कुल 10 केंद्रों पर शिविर लगाए गए लोगों के मामले में सुने गए हैं। बता दें, रांची पुलिस द्वारा लगे शिविर में चौंसठ आवेदन आए। इसमें सदर थाना क्षेत्र के 26, मेसरा ओपी के 23 और खेलगांव क्षेत्र से 15 शिकायतें मिली है। मौके पर ही आवेदनों को पावती रसीद और जांच पदाधिकारियों के नाम मोबाइल नंबर भी आवेदक को दिए गए। बड़गाई सीओ शिवशंकर पांडे, सदर डीएसपी संजीव बेसरा की मौजूदगी में मेसरा ओपी, सदर एवं खेलगांव थाना क्षेत्र के लोगों की शिकायतों के लिए तीन रजिस्टर्ड भी बनाए गए एवं सभी मामलों को सूचीबद्ध किया गया है।
आज Jharkhand बंद सफल बनाने का संकल्प। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा बेड़ो के बैनर तले मंगलवार को Jharkhand अलग राज्य के आंदोलनकारियों ने बेड़ो में मशाल जुलूस निकाला। आंदोलनकारियों ने 11 सितंबर की सुबह छह बजे से शाम छह बजे तक Jharkhand बंद की घोषणा की है। वहीं बंद के दौरान आवश्यक सेवाओं को बंद से मुक्त रखा गया है। इनमें किसान द्वारा उत्पादित सब्जी की मंडी, दूध और चिकित्सा सेवा शामिल है। मशाल जुलूस के दौरान मोर्चा के अध्यक्ष जुगेश उरांव ने कहा है कि Jharkhand राज्य के निर्माता और Jharkhand आंदोलनकारी की मांग को सरकार जब तक अपने संज्ञान में नहीं लेती है, तब तक हक और अधिकार के लिए आंदोलन जारी रहेगा। धनबाद में माहौल बिगाड़ने की कोशिश। Jharkhand के धनबाद में चिरकुंडा थाना क्षेत्र के बाबू डंगाल सीएमडब्ल्यू कॉलोनी में मंगलवार सुबह बजरंगबली मंदिर में आपत्तिजनक सामग्री मिलने के बाद दो समुदायों के बीच तनाव पैदा हो गया है। घटना के विरोध में आक्रोशित लोगों ने जमकर हंगामा कर मंदिर में आपत्तिजनक सामग्री फेंकने वालों पर कार्रवाई की मांग करने लगे। वहीं पुलिस पहुँची और लोगों को समझा बुझाकर शांत कराया है। पुलिस ने इस मामले में चार युवकों को हिरासत में भी ले लिया है। इस घटना के बाद भी क्षेत्र में तनाव है। पुलिस कैंप कर स्थिति पर नजर रखी हुई है। बता दें, मंगलवार सुबह सात बजे महावीर स्थान पर पूजा करने आए एक श्रद्धालु ने देखा है कि मंदिर में आपत्तिजनक सामग्री पड़ी है। उसने इसकी सूचना स्थानीय लोगों को दी। इसके बाद काफ़ी संख्या में लोगों की भीड़ जुट गई है। पीएम मोदी ग्यारह नई वंदे भारत ट्रेनों को दिखाएँगे हरी झंडी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 सितंबर को टाटा पटना सहित 11 रूट की वंदे भारत ट्रेनों को रिमोट द्वारा हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। दक्षिण पूर्व रेलवे के महाप्रबंधक अनिल कुमार मिश्रा मंगलवार सुबह अपनी विशेष ट्रेन से तैयारियों का जायजा लेने के लिए टाटा नगर स्टेशन पहुँचे। इस दौरान पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने यह जानकारी दी है। महाप्रबंधक ने बताया है कि दक्षिण पूर्व रेलवे को तीन वंदे भारत मिली है। इसमें टाटा पटना व टाटा ब्रह्मपुत्र के अलावा राउरकेला हावड़ा है, जो टाटा नगर से होकर चलेगी। निरीक्षण के दौरान रेल महाप्रबंधक ने 11 से 15 सितंबर के बीच स्टेशन आने वाले यात्रियों के लिए वैकल्पिक व्यवस्था करने, तैयारियों को अंतिम रूप देने सहित अन्य आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। रांची में हुई रिमझिम बारिश। मौसम विभाग ने बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव के कारण Jharkhand के कई हिस्सों में बारिश की चेतावनी दी है। वहीं अब विभाग की चेतावनी सही साबित हुई है। बता दें, रांची में अच्छी बारिश हो रही है। शाम के चार बजे से ही काले बादलों ने आसमान पर कब्जा कर लिया था, जिस वजह से शाम चार बजे ही ऐसे लग रहा था कि अंधेरा हो गया। मौसम विभाग ने Jharkhand के कई इलाकों में गरज के साथ भारी बारिश की चेतावनी जारी की थी। मौसम विभाग की माने तो रांची, कोल्हान, पलामू प्रमंडल और पूरे संताल परगना में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इस दौरान लोगों को सुरक्षित स्थान में रहने की सलाह दी गई है ताकि वह वज्रपात से खुद का बचाव कर सके। मौसम विभाग ने तेरह सितंबर तक राज्य में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है।
सीएम हेमंत ने दुर्गा सोरेन को दी श्रद्धांजलि। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अपने बड़े भाई दुर्गा सोरेन और Jharkhand आंदोलन के नेता दुर्गा सोरेन की जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की है। cm Hemant Soren ने लोवाडी नामकुम स्थित दुर्गा सोरेन स्मारक पर उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और उन्हें पुष्प अर्पित किए। इस दौरान cm Hemant Soren के साथ उनकी पत्नी और गांडे विधायक कल्पना सोरेन और राज्यसभा सांसद महुआ माझी मौजूद रही। इस दौरान cm Hemant Soren ने कहा है कि Jharkhand राज्य आंदोलन में अग्रणी भूमिका निभाने वाले महान क्रांतिकारी दादा स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की जयंती पर उन्हें शत शत नमन। उनका जीवन प्रेरणादायक रहा है। दुर्गा सोरेन अपने पूरे जीवन काल में गरीबों, वंचितों और शोषितों के लिए हमेशा खड़े रहे हैं। साहेबगंज में बोले राज्यपाल, योजनाओं का लाभ मिल रहा है या नहीं? Jharkhand के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार मंगलवार को साहेबगंज के बोरियो पहुंचे। यहां वे शिबू सोरेन जनजातीय डिग्री महाविद्यालय में आयोजित जन संवाद कार्यक्रम में शामिल हुए, जहां उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि देश और प्रदेश की सरकार कई योजनाएं संचालित कर रही है, जिसका लाभ आप लोगों को मिल रहा है या नहीं, यह जानने और समझने आया हूँ। इससे पहले उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, जिसके बाद डीसी हेमंत सती व एसपी अमित कुमार सिन्हा ने उन्हें बुक्के देकर स्वागत किया। इसके अलावा आदिवासी महिलाओं ने भी पारंपरिक तरीके से उनका जोरदार स्वागत किया है। मुख्यमंत्री मैया योजना में त्रुटियों को दूर करने का अंतिम मौका। Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का लाभ 48 लाख से अधिक लोगों को मिल चुका है, लेकिन राज्य के कई लोग ऐसे भी हैं जिन्हें ये लाभ नहीं मिला है। महिला बाल विकास विभाग ने कुछ समय पहले जानकारी दी थी कि कई गड़बड़ियों की वजह से महिलाओं का ये राशि नहीं मिल पाई है। अगर आप भी उनमें से एक हैं तो मंगलवार को आपके लिए आवेदन में हुई त्रुटि को सुधार करने का अंतिम मौका था। सूत्रों की माने तो मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का लाभ लेते समय कई लोगों ने भूलवश गलत कोई गलत एंट्री करा दी है। इसके अलावा बैंक की लापरवाही के कारण आवेदनकर्ताओं के आवेदन में त्रुटि रह गई। कई महिलाएं ऐसे भी हैं जिन्होंने आवश्यक दस्तावेज की स्पष्ट छाया प्रति संलग्न नहीं किया है। महिला एवं बाल विकास विभाग ने कुछ लाभार्थियों के बैंक खाते में एवं आईएफएससी कोड की एंट्री में गड़बड़ी हुई थी, जिसकी वजह उन्हें पहली किस्त की राशि नहीं मिली है। सभी कंप्यूटर ऑपरेटर जल्द से जल्द इस कार्य को अंजाम देने में लगे हैं। त्रुटियों में सुधार होने के बाद लाभुकों के खाते में पाँच दिन के अंदर पैसा आ जाएंगे। शिवराज और हिमंता पर चुनाव आयोग से शिकायत। बीजेपी के Jharkhand विधानसभा चुनाव प्रभारी सह केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान और बीजेपी के Jharkhand विधानसभा चुनाव सह प्रभारी एवं असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा के खिलाफ चुनाव आयोग से शिकायत की गई है। इसमें कहा गया है कि ये राज्य के अधिकारियों के खिलाफ बयान दे रहे हैं, इससे अफसरों का मनोबल गिर रहा है, उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। कैबिनेट सचिव की ओर से इस बाबत चुनाव आयोग को पत्र लिखा गया है।
केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान और असम के सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा बीजेपी के Jharkhand विधानसभा चुनाव प्रभारी और सह प्रभारी बनने के बाद से लगातार Jharkhand दौरे पर आ रहे हैं। कई मुद्दों पर अपनी बातें रख रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की बैठक कर रहे हैं। संगठन की मजबूती को लेकर राज्य के कई जिलों में आ जा रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए अपनी बात रख रहे हैं। इसी बीच इनकी शिकायत चुनाव आयोग से की गई है और इनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की गई है। किसानों को दो लाख तक का कृषि ऋण माफ। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि उनकी सरकार और कृषि विभाग का उद्देश्य राज्य में किसानों को आर्थिक रूप से मजबूती प्रदान करना है। सरकार उनके साथ खड़ी है। यही वजह है कि दो लाख तक का कृषि ऋण माफ करने का निर्णय लिया गया। ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले अधिकतर लोगों का जुगाड़ खेती बाड़ी के कार्यों से होता है। पिछले चार वर्षों में राज्य सरकार द्वारा किसान वर्ग के लिए कई महत्वपूर्ण योजनाओं का संचालन और नीति निर्धारण किया गया है, जो आने वाले समय में मील का पत्थर साबित होगा। जब गाँव समृद्ध होंगे तभी राज्य समृद्ध होगा। उनकी सरकार राज्य के गाँवों की जड़ों को मजबूत करने पर लगी है। जब गाँव की जड़ें मजबूत होगी तब स्थानीय तौर पर राज्य भी मजबूत होगा। वे डिबडीह में आयोजित प्रमंडल स्तरीय सहकारिता महासम्मेलन रांची 2024 के उद्घाटन एवं 236 चलंत पशु चिकित्सालय वाहन के शुभारंभ के मौके पर बोल रहे थे। Jharkhand में चुनावी माहौल बनाएँगे पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 सितंबर को कई परियोजनाओं का शुभारंभ करने Jharkhand के जमशेदपुर आ रहे हैं। इस दौरान वह रोड शो और जनसभा को संबोधित कर चुनावी माहौल बनाएँगे। पीएम के कार्यक्रम को लेकर भाजपा काफ़ी उत्साहित है। कोल्हान प्रमंडल के तहत जमशेदपुर इस लिहाज से भी महत्वपूर्ण है कि हाल ही में Jharkhand मुक्ति मोर्चा से भाजपा में आए पूर्व Cm champai Soren का गृह क्षेत्र सरायकेला इससे एकदम सटा है। कोल्हान प्रमंडल में भाजपा पिछले विधानसभा चुनाव में बुरी तरह पिछड़ गई थी। यहाँ की चौदह सीटों पर पार्टी का खाता तक नहीं खुल पाया था। तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास भी अपनी परंपरागत सीट पर पराजित हो गए थे। इस बार इस प्रमंडल में बढ़त लेने के लिए पार्टी मजबूत किलाबंदी में जुटी हुई है। धनबाद में स्कूल की दो छात्राओं के साथ छेड़खानी। धनबाद के धनसार थाना क्षेत्र अंतर्गत झरिया धनबाद रोड स्थित सरकारी स्कूल परिसर में वर्ग संचालन के दौरान 35 वर्षीय मनचला व्यक्ति प्रवेश कर गया और बाथरूम जा रही दो छात्राओं के साथ छेड़खानी किया है। इसके बाद डरी सहमी दोनों छात्राओं ने हो हल्ला किया, तब मनचला मौके से फरार हो गए। घटना के बाद स्कूल के प्राचार्य ने पुलिस को इसकी सूचना दी। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर जांच में जुट गई है। बताया जा रहा है कि धनसार थाना क्षेत्र के झरिया धनबाद रोड पर एक सरकारी स्कूल परिसर में क्लास चलाने के समय 35 वर्षीय मनचले व्यक्ति अचानक वहां पहुंचकर बाथरूम जा रही दो लड़कियों के साथ छेड़खानी किया है। छात्राओं को आरोपी व्यक्ति ने पकड़ने का भी प्रयास किया, लेकिन दोनों लड़कियों के चिल्लाने के बाद मनचला व्यक्ति वहां से फरार हो गया है।
सरना धर्म कोड दे पीएम तब मानेंगे सौगात। सत्तासीन Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव विनोद कुमार पांडे ने प्रेस बयान जारी कर कहा है कि Jharkhand के कई ऐसे मुद्दे हैं जो विधानसभा से पास हुए राज्यपाल के माध्यम से केंद्र सरकार को भेजे गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand आकर जनगणना में अलग सरना धर्म कोड की घोषणा करें, तब हम लोग समझेंगे कि वो सौगात देने की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अबुआ आवास Jharkhand सरकार द्वारा दिया जा रहा है। क्या कारण है कि प्रधानमंत्री आवास योजना बंद किया गया? Jharkhand सरकार को आवास योजना के लिए जो पैसा आवंटित होता था उसे रोकने का काम किया गया। इस पर भी प्रधानमंत्री अपनी टिप्पणी देंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। धन्यवाद।